नमस्कार और अधापाद सनीचर है जिन्वरी के 18 तारीक पेशियाप के लिए 7 दिन के खबरें सोमवर से सोशल मेडिया पर काफी चर्चा हो रहे हैं और ये है रोबर्ट फंट्रिक के बारे में जो गोवर्णड है संत्राल बंक फंट सुरीनाम का इन पर काफी इल्जाम लगाया गया है कि कुछ ऐसा कदम उठाए है और अब इन्हें फरलोफ से भेजा गया है ये रोबर्ट फंट्रिक जो गोवर्णड है संत्राल बंक फंट सुरीनाम का ये जो खबरें सोशल मेडिया पर फैलाया गया है कि ये एक प्रिफे गाड़ी जो है एक आउटो प्रिफे आउटो खरीदे है जिसका कीमत है तीन सव हजार युएस डॉलर का और मिल्यूनन सुरीनाम से डॉलर के लिए वो फूर वेरक खरीदे है ये पैसा जो है ये संत्राल पंक फंट सुरीनाम का है त्रिक्ट को फरलोफ से भेजा गया है ये पहला ख़वर था जो मेडिया में लोग बाहर लाए है कोजबिन से यह पता चला है कि ओपोसिट्सी या कोजबिन के बात यह पता चला है कि इन्हें फरलोफ से भेजा गया है और ओपन बारफ रखादरिंग में मंगर को ओपोसिट्सी में पंचगर में इस समस्या के बारे में काफी सवाल किये है सरकार के तरफ से अरबेट का मिनिस्टर, सुवर्टो, मुस्ता जा जो रखेरिंग्स को ओर्डिनाद हो रहे ये बताए है कि ट्रेक्ट खुद ये इंटरन अंदर्शूब ये जो चान बीन हो रहा है इस समस्या में ये इसमें मदद दे रहे है और ये इस वक्त चान बीन हो रहा है और अगर ये खुजबिन खतम हो जाएगा तो सरकार खुद देयाना में आएगा इस बारे में देयाना को बताने के लिए और भी जंता को इस बारे में और जानकारी देने के लिए यह जो खास मुद्व पर बंक के बारे में संत्राल बंक फंसुरीनामा के बारे में चर्चा हो रहे हैं इस बारे में सोशल मेडिया में ना स्रीफ लेकिन एप के जरीए भी कुछ ऐसे खबरे कुछ ऐसे डॉकिमंट्स लोग आपस में भेज रहे हैं एक दूसरे को और इस बारे में जो जवाब मिनिस्टर सुवारतों मुस्ताजा दिये हैं पंचगर में इससे उपसीट सी खुश नहीं था उस वक्फिम्खेर एंफोर्सितर जिथारोसेली कोटिनो मुस्ताजास को चार बार मौका दिये हैं इस बारे में कुछ और कहने के लिए लेकिन मुस्ताजानी कहा है कि इस वक्फ चान बिन हो रहा है और अगर चान बिन खत्म हो जाएगा तो जानकारी लोगों को मिलेगा और उस वक्फ के लिए उन्होंने कहा कि ये इतने ही जानकारी है जो वो दे सकते हैं बुदको, सोचल मेडिया के जरी है दो दो कुमें पहलाया के ये इस समस्या के बारे में और वाटसप, वाटसप के जरी ही एक लें ओवरेंकॉम्स जो वन तृपका और संट्राले बंक वन सुरीनाव का है दो नो ने दस तगत कि ये हैं ये वर फफूर ये गारी के सिल्सिल कर्जा गोवनर ली हे, संटराले बंक के बास ये एक नया मोटरगाडी गरीने के वास ये एक लुक्स वोर्तुघ है इक बहुत ही लुक्स मोटरगाडी ही जो थे म.न.कार सेंटर के साडर जरी हो गरी घरी हमी घरी है और तीस तारिक उक्तोबर को ये गारी सुरीनाम में इसको इस्तमाल किये है और इसके आधार पर ये गाड़ी खरीदा गया है। वैसे हम ये आपको बताना चाहते है कि राधवान कोमिसार अरसल एरफई सेई बंक का एक बयान भी बाहर लाए है और इस बयान इस फरक्लारिंग में कहा गया है कि गौविनर को स्खरिफ तलक ये कहा गया है जानकारी देने को और खुलासा करने के लिए जो दौकिमंट्स जाना चाहते हैं गौविनर फंट्रिक जो है ये खूद मदद दे रहे हैं इस चानबीन में और एरफई से इने कहा है कि एक हफता के अंदर पूरा जानकारी मिल जाएगा ये चानबीन खतम हो जाएगा तब तक ट्रिक को कहा गया है फरलफ से जाने के लिए मेडिया में जो सवाल है जो जानकारी लोग चाहते हैं ये इस पर फंट्रिक को जवाब देना है ये भी कहा गया है कि फंट्रिक बाउट लंग भाग गये है और ये भी कहा गया है कि सेंट्राल अब आप फंसुरिनामा की तरफ से वो कोई कॉंफरेंसी में वीडेस में हिस्सा ले रहे है य ये सब सच बात नहीं है ये जरूर बताने के बात है कि कोई करीब का शक्स है जिने इस मामले के बारे में पूरा जानकारी है और ये डॉकिमंस जिनके पास था सोशल मेडिया पर फैलाए है लेकिन ऐसा क्यों हुआ है मेडिया तक क्यों लीक हुआ है ये डॉकिमंस ये अभ जो लोग वीदेश भेजना चाहते हैं, दस हजार से लेकर पचास हजार दॉलर तक इसके लिए दफीज कोमेसी का इजासत जरजामंदी जरूरी है. यह जो नया रेखलिंग, दफीजा रेखलिंग है, यह बीत हुए बूट से लागू होता, लेकिन इसमें रुकावट डाला गया है, अब यह रोक दिया गया है. जो लोग कभी देश पैसा ले जाना चाहते हैं, उन लोगों को दफीज कोमेसी के सरीए इजासत के जरूरत है. यह रेखलिंग में कुछ ऐसे चीजे लिखा गया है, जो सही नहीं है, इसके बारे में गल्ट फहिमी है, इसलिए इसे बदलना बहुत जरूरी है, और इस वर इस वख काम हो रहा है, यह रेखलिंग में कुछ बदलाव लाने के लिए. सवाल यह भी कहिया गया है, कि अगर आप बंक ओफर माकिंग से पैसा, फ्रिंग द फालुटावी देसी पैसा अगर आप ओफर माक करना चाहते, क्या इसके लिए भी दवीज़कोमेसी का इजासत या फरकुनिंग के जरूरी है, तो क्रिस्टोफर ने कहा है, फोर्शेदर जो है, वित्वस, यह मतलब इस पर पावंदी लगाने के लिए, कि यो पैसा जो है, गलत या बेकानूनी तरीका से कमाया गया है, गलत काम में लगाया जाए, इस पर लोग रुकावत डालना चाहते है, आपको पता है, अप्रिल दोहसार अठार पिछले साल में जब ने कंत बदल कर वापस सुरिणाम देश में लाते है, ऐसे में कई लोग गिरफतार हुए है, कई लोगों के पास पैसा मिले है, खास्ता और पर अमेरिका और आरूबा में पिछले साल में जिनके पास काफी बड़ा रकम था, काफी पैसा था, यह फ्रेम दफ अलुटा जो है, जो पैसा कोई काला धंधा से कमाया हुआ पैसा नहीं है, यह जानना बहुत से रोड़ी है, यह बेकानूनी तोर पर सही होना चाहिए, अगर देश में लोग पैसा लाते हैं, यह देश से बाहर ले जाते हैं, मंगर के शाम को एक उंदर नेमर को लूटा गया है, और यह है खों उंदर नेमर के सर पर यह पिस्टो लगाए है, इनके गाड़ी से तस लेकर वहां से फरार होने की कोशिश किये है, दूसरा गाड़ी में लोग बैट कर वहां से भागने की कोशिश किये है, यह उंदर नेमर इसका पीछा किया है, लेकिन कॉंट्रोल हो दिया है, और जाकर इलेक्त्रिसितेटेज मस्द सी तकराया है। ये जो गुन्डे थे, ये चोरजो थे, ये सब इन लोगों का गारी का गारी इस फरार होनी की कोशिश किये है정ा और दोनो गारी जो गुन्डों ने इस्तمाल किये, ये दोनो गारी वापस मिला है। लेकिन पैसा अभी तक नहीं मिला है और पोलीस इस मामले में खोजवीन कर रहा है। खोजवीन से पता चला है ये जानकारी मिला है कि ये वही अंदर नेमर है जो कुछ समय पहले जिसको लोग लूटे थे और ये खायर्श फ्लाइट में मेरी बाका ग्रूप इनसे पैसा चोड़ी किये थे और सार्जू ये वही अंदर नेमर है। पुराना मिनिस्टर अंदर वैस का रोबर्ट पुनोई जो है इन्हें नया दिरेक्टर बैठाया गया है अकादेमी से लेरारन अप्लाइडिंग आलो का। मेरे अंदर मिनिस्टर अंदरे मेसी काबा जो इस वख उंदर वैस पर वारनेमी में बैठे है ऐसा किये है इनको न्यूक्त किया है और ये कहते है कि ये सही शक्से इस पदवी के पास थे इनके पास काफी तजूरबा और भी जानकारी है और ये भी कहा गया है कि उंदर वै के इलावा उंदरवाज मिनिस्टर भी था और मिलिटेर अकादेमी कायम करने में पुनुई का बहुत बड़ा हाथ था वैसे ये साथ साल भी लेरार अपलाइडिंग पर दुसेंद था और उन दीनों में अपलाइडिंग हंदल्स वेतंसकापन में इनका बहुत बड़ा हाथ था बदलाव लाने के लिए अब ये अपलाइडिंग एकोनोमी हो गया है ये जो ट्रांस्फॉर्माटसी इस वक्त भी तक चल रहा है E.L.O. से A.L.O. करने के लिए इसमें भी काफी काम करना है और पिनों कहते हैं ये आसान काम नहीं है लेकिन इनके लिए एक चैलन्ज है और ये जो टोर से कोशिश करता है बाकी जो काम है ये पूरा करने को अना फंकलक है इस प्लैन पर इस साल शीने इसनी विया चैनीस लोगों का नया साल जो है जिनवरी के 25 तारीक को ये धूम धाम के साथ मनाया जाएगा ये यार फंदर रात चुहा का साल है चैनीस लोग इसको कहते है और बहुत से ऐसे अक्टिफिताइट रहेगा जब जशन मनाया जाएगा ये जानकारी मिनिस्टर स्टेफन संग जो है मिनिस्टर हंदल इंडूस्री और तुरिस्म का हमें दिये है स्टेफन संग ये कहते है कि कोशिश है चैनीस का ये नया साल जो है इसको एक बड़ा जशन बनाने के खास दोर पर तुरिस्तिन को इस देश में लाने के लिए तुरिस्तिन को इस देश तक खीचने के वास्ते बातचीत हुआ है, मिनिस्टर ने बातचीत किया है, सुरी नाम Chinese United Association और शिनीज अमबसाद के साथ, जो सलाना ये जो निवियार है, शिनीज निवियार जो है काकाएफ के बुर्स तरैन पर लोग मनाती है, तो ये लोग बातचीत किये इस साल और अफंकलक हैट्स प्लैन पर य शिनीज निवियार जो है, सुरी नाम देश एकी देश है, जो यहाँ पर सुरी नाम देश में शिनीज निवियार एक नचुनाल फेस्टाख है, और इस तरह से मनाया जाता है, ये रेखियों में ना स्रिफ लेकिन दुनिया भर में एक उनिकम है, और इस पर लोग चाहते है कि देश में देश का इसे फायदा हो ताके बहुत कि बहुत से ऐसे चाइनीज लोग है जो सुरी नाम देश में रहते हैं और ये जो जशन होगा इसे देखने के लिए लोग चाते हैं अगामी में काफी तुरिस्तन सुरी नाम देश आए जिस्दिन ये देशन मनाई जेगा, अनावंकलिकेट प्लेंपर, यहापर एक बरादरी रहेगा, कंवरेंसहाल में एक फोतो तन तोंस्टलिंग रहेगा, जिसका थेमा हे, जिसका थेमा हे, देशनीज एक अगे में कुछ अग्रोबात इन चीना से आई हे, जे आए पर कुछ उपना प्रोग्ण करने के लिए, एक उपत्री एक अपड़िए के वास ते, और सबसे एक एक वैरेक्शो हे, जो कलिक मत भीसमीट का वैरेक्शोर हेगा, और ये रहेगा, वैदॉनबस-Boolपर, होगste punt वैदॉनबस बुचपर, और मिनिस्टर ये बताए है कि पॉलीस, ब्रांटवेर और डिरेक्टरात नच्छनाल फैलखाई के साथ लोग बात्चीत कर चुके हैं ये फूर वैरक्षो के बारे में और पूरा तोर से सुरक्षा या नहीं फासित पर होर किया जाएगा इस बारे में बात्चीत हो चुका है ये हम आपको बता दे कि 25 तारी जन्वरी को वैदन बॉस ब्रुख जो है जब ये अप स्टेलिंग होगा मतलब तयारिया लोग करेंगी ये फूर वैरक्षो का तो ये पूल जो है ब्रुख जो है ये बंत रहेगा यातायाद के लिए और ये है चार वजे शम से रात को सरहे 8 अलफ नहीं खतक ये फूर वैरक्षो रात को 9 बजे रहेगा ये कहा गया है कि फूलीस वहां पर मौजूद रहेगा आपको इशारा करने के लिए कैसे आपको चलाना है और एक बान वाधन बास ब्रुख का ये यातायाद के लिए खोला जाएगा उमीद है, जरूर उमीद जियादा है कि ये ऐ फिनमेंट जो है कम्याब होगा और इसका फीडियो बेल्डन वीदेज में जब दिखाया जाएगा तो तुरिस्म प्रमोट करने में लोग कम्याब होंगे और काफी तुरिस्तन सुरिनाम देश आएगा मिनिस्तर सांग ये भी का है कि ना स्रिफ शिनीस नहीं प्यार लेकिन फगवा और भी आफंद फिर डाखस पर लोगों को खास घौर दालना चाहिए इसे प्रमोट करना चाहिए ताकि ये देखकर सुरिनाम देश में ज्यादा तुरिस्तन आए जिससे देश का फाइदा होगा बीफे को देएना फरखादरिंग था लेकिन को रिमना होने के वज़े से ये फरखादरिंग जारी नहीं हुआ है और बार फरखादरिंग 11 बिजे के लिए 11 यूर के लिए अखेंदा पर था और लोग बात्चीत करने वाले थी हूर वेट वोन रॉम्त 2020 के बारे में सोमवार और मंगर को इस वेट इस कानून के बारे में काफी चर्चा हो चुका था ये दुसकसिस जो ये चर्चा जो है इनिचाटिफ वेट का जो इन दिन किये है यनिफर सीमॉन्स और रोसली कोटी नो ये जारी करना था लेकिन तीन घंटे इंतजार करने के बाद जब कोरूम नहीं था, तो ये फरखादरिंग जो हे उस वक्त फुम्खेरन फोर्शितर था, कोटी नो ये टाल दिये है। सीमोंस जो हे इनिचाटीफ वेट के बारे में चर्चा कर रहा था, इस बारे में बात्चीत कर रहा था, इसलिए ये उस वक्त फुर्शितर नहीं था। उपोसित्सी के लोग ये सब वहादे आना के मकान में मौझूद थे, लेकिन लोग प्रसेंसी स्थाद दस्टखट नहीं किये है, और इसलिए कोरूम नहीं था, उपोसित्सी के तरफ से सिर्फेहा पर्लमेंटारी रियाद नूर महमन ने दस्टखट किये थे, लेकिन वो इ से के तरफ से रेमों सापून, सेल्सियूस वातरबेरग और विल्याम वाइदू, ये सब मौझूद नहीं थे, क्रदीत ब और देलार, जो हे, फिच रेटिंग, सुरिनाम का क्रदीत वार्दख है, ये नीचे लाए है, बीफे को ये ख़बर बाहर आई है, कि सुरिनाम का र वागोन जो हे, बेसे कम ब और देलिंग सुरिनाम देश को दिये है, मिनिस्टर फ़न फिनन्सियन को बूद को ये कौनसेप्ट रपोर्ट मिला है, और मिनिस्टर हूफदराद काफी गुसे में है, ये रपोर्ट को पढ़कर इसको देखकर, ये काफी गुसे में है, क्योंक कि ये कॉंट्रक्ट जो हे, ये फिननन्सियन से रोक दिया गया है, अब कोई कॉंट्रक्ट नहीं है फिननन्सियन का इस रेइटिंग बुरो से, ये त्रेपल रेइटिंग जो हे, इसका मतलब ये है कि सुरिनाम देश जो हे, यहाँ पर एक बहुत बड़ा रिजिको है, कि जो अबलिखाद सी लेनिंग है और दूसरे फिनाशेरिंग जो है सुरिणाम देश जो करजा लिये है ये पैसा वापस नहीं भर पाएगा बंकन को इजासत नहीं है अगर एक क्रिपल सी रेटिंग है और ये क्रदीदवार दखेत के घटने से साबित होता है कि सुरिणाम जो है सरकार काफी ज्यादा करजा लिये है और पैसा नहीं चुका पाएगा पैसा नहीं भर पाएगा ये एक ट्रिपल सी रेटिंग का मतलब है प्रेजिडन्ट देशी बाउदर्श जो है फोशितर देयाना के सभानेतरी यनिफर सीमोंस को एक ख़त भेज़े है और इसमें इनसे कहा गया है कि जो फोर्द राख्तन था कॉंस्टिटिचोनेल होफ का इसको दोबारा इनके पास भेजने के लिए और यह होना चाहिए फोर्द राख्तन ना स्रीफ कोवालिट्सी का लेकिन भी उपोसित्सी का पेश्टर आपको पता है कि लोग काफी कटास की है इसके बारे में चर्चा होआ क्योंकि स्रीफ एनडेपे फ्रक्सी के तरफ से यह फोर्द राख्तन होआ था और यह गलत था यह सही नहीं था यह कहा गया था इसलिए अब प्रेजिदेंट देजी बाउट शे फैसला किये है कि फिर से इस पर वो दोबारा घौर करने वाले है और फोर्द देयाना से कहा गया है कि ओपोसित्सी और कोवालिट्सी दोनों का फोर्द राख्तन इनके लिए भेजने को इ कॉंस्टिटिशोनेल होफ में लेदन बैठाने से पहले यह आखरी खबर है आज साथी में शुक्रिया नमस्कार और खुदापीस